आपका स्पागत है आज हम जबर जस्त बढ़िया क्रिस्पी करारी फ्लावर पूरी बनाएंगे तो फ्लावर पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हम पूरी काटो रेडी कर लेते हैं तो यहाँ पे हम यह बड़ा बाव उनमें तीन कप पर की मेदा का आठा डालेंगे तो मेदा को अमने छान के युश किया है उसके बाद एक टेबल स्पून चीतना डमग एक टेबल स्पून चीतना ब्लेक पेपर पाउडर आधा कपचितना तेल तो ये पूरी में तेल थोड़ा ज्यादा डलता है उसकी वज़े से अमारी पूरी क्रिस्प एन करारी बनती है तो तेल एन आठा को हम अच्छे से मिक्स कर लेते है तो लीची हमने तेल एन आठा को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब ही हम एक कप जितना पानी डालके डो रेडी कर लेते है यह दोव थोड़ा सा हाड़ रखना है ज्यादा नहीं जिस तरह से पराठा का डोव बनाते इस तरह से डोव बनाना है तो लिची हमारा पूरी के लिए डोव रेडी हो शुका है तो यह डोव को हम 15 मिनिट तक हम रेष्ट करने के लिए रख देते हैं उसके बाद हम पूरी बनाएंगे तो 15 मिनिट के बाद हम डोव को देख लेते हैं तो हमारा डोव एकदम सॉफ्ट एंड स्मूध हो शुका है परफेक्ट सेट हो शुका है तो यह डोव में से हम एक बड़ा बोल ले लेते हैं तो दो प्रकार से पूरी बनाई जाती है इस तरह से बड़ा बोल ले के एक मोटी रोटी बेल के भी पूरी बना सकते हो और एक छोटा छोटा बोल स्टेके भी पूरी बना सकते हो तो हम एक बड़ा बोल लेके एक मोटी रोटी बना के पूरी बनाएंगे तो इस तरह से पतली एक मोटी रोटी बना लेना है तो फ्रेंड्स एक फ्लावर पूरी बनाने के लिए मैंने अलग-अलग तीन साइज का कुकी कटर लिया है अगर आपके पास कुकी कटर नहीं है तो प्लास्टिक की बोटल का ठकन ले सकते हो तीन अलग-अलग साइज का ठकन लेना है और ये पूरी में लेयर वाली फ्लावर पूरी बनाने वाली हो सिंगल फ्लावर पूरी भी बना सकते हो तो इस तरह से पूरी को कट करके हम फ्लावर के लिए साइड पर थोड़ा सा कट लगा लेते हैं तो इस तरह से कट करने के बाद ये बोर्डर पर हम इस तरह से कवर कर देंगे तो मारा परफेक्ट फ्लावर बन जाएगा तो आप देख सकते हो परफेक्ट हमारा फ्लावर बन गया है तो आप इस तरह से बीच में मरी रख के सिंगल फ्लावर पूरी भी बना सकते हो लेकिन हम तीन लेयर वाली फ्लावर पूरी बनाने वाले हैं तो दूसरी मेडियम साइस के जो पूरी है उसको भी हम कट कर के फ्ला बनाया है वो बड़ा है और दूसरा फ्लावर है उससे थोड़ा छोटा है और तीसरा जो फ्लावर बनाने वाले है वो उससे भी छोटा है तो ये तीसरी पूरी से भी फ्लावर बना लेते है और ये तीसरा फ्लावर हम ये पूरी पर रख देते हैं बन गयाना परफेक्ट फ्लावर तो ये तीनो पूरी को कवर करने के लिए बीच में हम मरी रखेंगे ताकि फ्राइ करते टायम ये तीनो पूरी अलग ना हो जाए तो इस तरह से मरी रख के अच्छे से मरी को दबा देना है ताकि तीनों पूरी सेट हो जाए तो लीज़ी हमारा perfect फ्लावर बन गया है तो इस तरह से दूसरी फ्लावर पूरी भी बना लेते हैं आप देख सकते हो हमने तेरी सारी फ्लावर पूरी बना के रेडी किया है और पॉर्फेक्ट हमारी फ्लावर पूरी बनी है तो ये पूरी को हम फ्राइ कर लेते हैं तो दूसरी साइड मेने तेल भी गरम करने के लिए रख दिया था तो तेल भी हमारा गरम हो शुका है तो ये पूरी को मेडियम फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि हमारी पूरी क्रिस्पी और करारी फ्राई हो तो लिट जी हमारी क्रिस्पी करारी पूरी हो गई है तो यह पूरी को निकाल देते हैं तो फ्रेंड्स यह फ्लावर पूरी बनाने में थोड़ा ज्यादा टायम लगेगा लेकिन बच्चों को यह ज़रूर पसंद आएगा अगर आपके पास टायम है तो इस तरह से फ्लावर पूरी बना सकते हो तो इस तरह से हम दूसरी पूरी कोफी फ्राई कर लेते हैं तो लिजी हमने यहाँ पे फ्लावर पूरी फ्राई करके रेडी किया है और एकदम हमारी क्रिस्पी एन करारी बनी है तो इस तरह से दिवाली पर फ्लावर पूरी बना सकते हो तो फ्रेंड्स अगर आप कोई मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एंड एर रेसिपी आप अपने फ्रेंड फेमिली के साथ जरूर शेर कर सकते हो तो चलिए फिर मिलते हैं मेरी एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई